ये गाइज वेलकम तो माइ चनल इस यासमीन आज मैं आपको कुंदा बनाने की रेस्पी दिखाने जारी हूँ कुंदा एक मीठी मीठा डिश है बलगावी कुंदा भी कहते हैं उसे आमतर पे कुंदा है दूद को उबाल के को वनफोर्ट तक रिडूस करके अंदर दही डालके उसके बाद छीनी डालके कुंदा करते हैं मैं यहाँ फटे हुए दूद का कुंदा बना रही हूँ बाइचांस कभी आपका दूद फट जाए तो उसे फेक मत दीजिए उसका कुंदा बनाईए यह फटा हुआ दूद है यह हाफ लिटर दूद है और चीनी मैं आपको बाद में बताऊंगी कितनी पड़ेगी अंदर और उसमें काडमन पौडर भी दाला जाता है इलाइची का पौडर आप चलिए इसे ग्यास पे पकने के लिए रखते हैं ग्यास को ओन कर लेते हैं और इसमें एफटा हुआ दूद दालते हैं अब इसे बस बॉइल होने के लिए रखते हैं ऐसे ही चमच हिलाते रहें और बॉइल होने के लिए दिए चमच हिलाते रहें क्यूंकि फटा हुआ दूद ऐसे अंदर थोड़े से गाटे रहते हैं उसे ऐसे ही फोड लीजिए फोडते हुए चमच को हिलाईए अच्छा तरह से बॉइल होने दे ये पूरा पानी खतम वे तक आप पकाते रहें आईसे ही चम्मच छिलाते रहें ये पानी जाकर सिर्फ अंदर का ये छेना हैना चाहिए देखिए ये दूद रिड्यूस हो चुका है अब सिर्फ छेना बचा है पूरा ड्राय नहीं हुआ है अंदर थोड़ा मॉइस्ट है अब इस स्टेज पे शुगर डालेते हैं अंदर चक्कर मैंने हाँ 80 ग्राम शुगर डादी है अब लिटर मिल्क को यहाँ दो इलाइची का पौडर डाला है अच्छे से मिक्स कर लेए अब यह शुगर मेल्ट होना शुरू हो चुकी है अच्छे से मिक्स करें देखे यह हमारा कुंदा बनके तयार हो चुका है यह कुंदा भी लग रहा है और कलाकन भी लग रहा है अब इसे एक सर्विंग बॉल में निकाल लेते हैं देखें कुंदा बनके तयार हो चुका है मैंने इसे पिस्ते से गार्निश किया है आप भी इसे जरूर ट्राय कीजिए और अपने घर में एंज़ोई कीजिए मुझे आपका एक्सपिरियंस जरूर बताइए अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेर कीजिए और मेरे चनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू